Hello coders, welcome back to the channel. इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं javascript hoisting के बारे में। ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंटरव्यूज़ में भी पूछा जाता है। मैं सिंपल से एग्जांपल्स के थ्रू इस कॉन्सेप्ट को आपको समझाने का ट्राई करूँगा, ठीक है। तो अगर हम लोग डेफिनेशन की बात करें तो in JavaScript hoisting is a behaviour in which function और variable can be used before declaration. मतलब आसान भाषा में अगर हम लोग इसे देखें तो क्या बोल सकते हैं हम लोग कि JavaScript में हम वेरिएबल हो या फंक्शन उसे यूज़ कर सकते हैं डिक्लेरेशन के पहले। नॉर्मली हम क्या करते हैं, पहले डिक्लेयर करते हैं वेरिएबल को या फंक्शन को, then उसको कॉल करते हैं या यूज़ करते हैं एज अ वेरिएबल, है ना। बट JavaScript कैसा बिहेव करता है कि हम लोग उसको डिक्लेरेशन के पहले भी यूज़ कर सकते हैं कुछ सिनेरियोज में। वही होता है javascript hoisting. देखते हैं किस तरीके से होता है, है ना। मैं इसको एक सिंपल से एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको समझाना चाहूँगा। इसको हम लोग लेआउट चेंज कर लेते हैं। यहाँ मेरा कंसोल ओपन है। एक वेरिएबल हम लोग लेते हैं ए। इसको मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं डिफाइन कर रहा हूँ या इनिशियलाइज कर रहा हूँ वन से, ठीक है। Then मैं क्या कर रहा हूँ, कंसोल लॉग कर देता हूँ। यहाँ पे मैं कंसोल लॉग कर रहा हूँ ए को, और देखिए यहाँ पे मैं डिक्लेरेशन लास्ट में कर रहा हूँ इस तरीके से। इसको मैं सेव कर देता हूँ। देखो क्या हो रहा है, यहाँ वन शो कर रहा है, लेकिन मैंने डिक्लेयर तो लास्ट में किया, तो यहाँ एरर आना चाहिए था। अगर कुछ और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होते तो एरर भी आ जाता, बट JavaScript में ऐसा नहीं होता। JavaScript क्या करता है,
जो डिक्लेरेशन पार्ट होता है ना, उसको कंपाइल फेज में मेमोरी में डाल देते हैं।
Then यहाँ पे इनिशियलाइज हो गया, then यहाँ वैल्यू शो कर दी, तो यहाँ पे एरर भी नहीं आया और यही javascript hoisting का बिहेवियर शो कर रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, वेरिएबल को मैंने कंसोल लॉग किया और यहाँ पे मैंने एक वैल्यू दे दी, है ना। डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन यहाँ पे साथ साथ हो गया है, है ना। और उसके पहले मैंने कंसोल लॉग कर दिया है। ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या शो कर रहा है, मुझे अनडिफाइंड शो कर रहा है। क्यों शो कर रहा है? क्योंकि JavaScript जो hoisting होती है वो डिक्लेरेशन के साथ वर्क करती है। मतलब जो डिक्लेरेशन है उसे ही होस्ट करता है, ना कि उसका जो डेफिनेशन है, इनिशियलाइजेशन है, उसको नहीं करता। यहाँ मैंने ए को वैल्यू दे दी है फाइव, बट जब हम कंपाइल करेंगे तो जो डिक्लेरेशन हुआ है वेरिएबल का उसको टॉप पे ले जाएगा, उसको होस्ट करेगा, उसका ये इनिशियलाइजेशन वाले पार्ट को नहीं करेगा, इसलिए यहाँ पे अनडिफाइंड शो कर रहा है, है ना। तो ये याद रखिएगा कि डिक्लेरेशन ही ओनली होस्ट होता है, इनिशियलाइजेशन होस्ट नहीं होता। ओके, तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, वेर के जगह मैं कर लेता हूँ लेट।
तो ये देखिए अनकॉट रेफरेंस एरर आ रहा है मुझे कि can not access a before initialization, मतलब लेट के सिनेरियो में hoisting वर्क नहीं करता। मतलब अगर आप लेट ले रहे हैं तो प्रॉपरली आपको पहले डिक्लेयर करना होगा, then ही आप इनिशियलाइज कर सकते हैं, then use कर सकते हैं। चलिए कॉन्स्ट लेके देखते हैं। Uncaught reference error can not access a before initialization, इसका मतलब है कॉन्स्ट के साथ भी hoisting वर्क नहीं करता। तो वेरिएबल्स में सिर्फ वेर hoisting बिहेवियर शो करता है, लेट और कॉन्स्ट नहीं करते, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। अब और एक सिनेरियो देखते हैं हम लोग। तो मैं क्या करता हूँ, कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। एक काम करते हैं हम लोग, एक फंक्शन लेते हैं, फंक्शन ई एक्स एग्जाम्पल एक फंक्शन ले लेते हैं, ठीक है। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल इनिशियलाइज करता हूँ b equals to one, ठीक है। और मैं क्या कर रहा हूँ, कंसोल लॉग कर देता हूँ यहाँ पे b को, हम्म और यहाँ पे मैं b को डिक्लेयर कर देता हूँ, ठीक है। Then मैं क्या करूँगा, फंक्शन कॉल कर दूंगा इस तरीके से। देखिए यहाँ b की वैल्यू मैंने वन दी थी, है ना, पहले ही इनिशियलाइज कर दिया था और डिक्लेरेशन मैंने बाद में किया हुआ है। तो जब फंक्शन के अंदर हम लोग ऐसा करते हैं, है ना, तो जो hoisting बिहेवियर है वो क्या करता है, ये जो वेरिएबल है तो लोकल वेरिएबल है फंक्शन के लिए, तो ये क्या करता है, इस वेरिएबल को फंक्शन के टॉप में ले जाता है, फंक्शन के टॉप में होस्ट कर देता है, ऐसा बोल सकते हैं आप। तो यहाँ हमको कोई एरर नहीं आ रहा और वैल्यू शो कर रही है। लेकिन अगर मैं फंक्शन कॉल के बाद यहाँ पे यूज़ करना चाहूँ, मतलब फंक्शन कॉल के बाद यहाँ पे अगर मैं इस तरीके से b को यूज़ करना चाहूँ तो देखो यहाँ पे वैल्यू वन तो शो कर रहा है सब, यहाँ पे जो कंसोल लॉग है उसका वैल्यू वन आ जा रहा है, ठीक है। और सेकंड जो एरर आ रहा है uncaught reference error b is not defined, वो क्यों आ रहा है, क्योंकि ये होस्ट क्या कर रहा है, सिर्फ फंक्शन के लेवल पे हो रहा है, फंक्शन के लेवल पे टॉप पे ले जा रहा है, है ना, इसके अंदर लोकली वर्क हो रहा है। लेकिन अगर हम लोग फंक्शन के बाहर वेरिएबल b को कॉल कर रहे हैं कंसोल लॉग के थ्रू, तो वो वहाँ पे वर्क नहीं करेगा। तो आपने क्या देखा, variable hoisting के बारे में देखा, फंक्शन hoisting किस तरीके से वर्क करता है वो देखते हैं। मैं एक सिंपल सा फंक्शन लेता हूँ ऐड, ठीक है, डिक्लेयर मैं बाद में करता हूँ, ऐड।
इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैंने फंक्शन को कॉल कर दिया पहले, ठीक है, डिक्लेयर मैं बाद में कर रहा हूँ। देखते हैं वर्क करता है कि नहीं। ये देखिए यहाँ पे क्या शो कर रहा है, थ्री और टू को मैंने ऐड किया फाइव, मैंने क्या किया डिक्लेयर बाद में किया, लेकिन मैंने फंक्शन कॉल पहले ही कर दिया। तो जो फंक्शन का डिक्लेरेशन है ये होइस्ट होके टॉप पे चला गया और हमको कोई एरर नहीं आया। तो फंक्शन होस्टिंग भी इस तरीके से वर्क करता है। ओके, अगर हम लोग फंक्शन को एज ए एक्सप्रेशन लें तो क्या होता है वो देखते हैं। Variable add function as a expression ले रहा हूँ ना मैं, ये देखिए मैंने ऐड फंक्शन को एज ए एक्सप्रेशन लिया हुआ है। यहाँ पे देखते हैं क्या हो रहा है। यहाँ देखिए, यहाँ मुझे क्या हो रहा है, add is not a function. इसका मतलब क्या हो रहा है, मुझे एरर दे रहा है। क्यों दे रहा है, क्योंकि एक्सप्रेशन के केस में होस्टिंग वर्क नहीं करता। चलिए तो होस्टिंग को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। होस्टिंग दो टाइप के होते हैं, variable hoisting और फंक्शन होस्टिंग, है ना। variable hoisting में क्या होता है कि variable hoisting सिर्फ वेर के साथ वर्क करता है, लेट एंड कॉन्स्ट के साथ वर्क नहीं करता। एंड फंक्शन होस्टिंग में हम लोग फंक्शन को एज ए एक्सप्रेशन यूज़ नहीं कर सकते होस्टिंग के टाइम पे। मतलब ऐसा बोल सकते हैं आप, as a expression hoisting work नहीं करता। नॉर्मली डिक्लेरेशन जब हम लोग करते हैं फंक्शन का तभी वर्क करता है। तो एट the end हम लोग ये कह सकते हैं कि होस्टिंग की वजह से कभी कभी हमारे प्रोग्राम में प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, हमें उस तरीके के आउटपुट्स नहीं मिलेंगे जैसा हमें चाहिए। इसलिए हम लोगों को बेस्ट प्रैक्टिस क्या करनी चाहिए हमेशा कि पहले डिक्लेयर करना चाहिए वेरिएबल को या फंक्शन को, then he उसको यूज़ करना चाहिए। तो इससे क्या होगा, प्रॉपरली कोड वर्क करेगा और होस्टिंग की वजह से जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो नहीं आएंगे, है ना। तो ये ध्यान दीजिएगा। I think आपको होस्टिंग समझ में आ गया होगा। आपको जहाँ भी डाउट हो आप कमेंट कीजिए, है ना। अगर वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।